बढ़हल गंश के सिधुआ पार में महिला पुश्पा यादो की हत्या करने के छटवे आरोपी तेज नाराइन यादो उर्फ तेजु को पुलिस ने मंगलवार को जिस तवलिया मोड राम जान की मार्क से गरिफतार कर लिया अने अभ्युकतों को पहले ही गरिफतार किया जा चुका है घटना को करवाने वाला सरगना मृतिका का भतीजा गुपाल यादो अभी भी गरिफ से बाहर है जो विदेश कोरिया में रहकर अपना कारोबार करता है हत्या में शामिल पांच आरोपियों को पहले ही पुलिस जेल भेच चुकी है पकड़े गया आरोपियों पर पच्चिस हजार रुपे का इनाम था जिसके संबन्ध में एसपी साउथ अरुनकुमार सिंग ने पुलिस आफिस में प्रेसवारता करती वे बताया कि पुस्पा यादो बढ़हल गंज की रहने वाली थी लेकिन थाईलैंड की नागरिक्ता ली थी 22 नॉमबर 2021 को उनके घर में गुसकर बदमासों ने पुस्पा की गोली मार कर हत्या कर दी थी हत्या के अन्य पांच आरुपियों को 15 दिसंबर 2021 को पुलिस ने गुरिफतार कर जेल भिचवा दिया था छटा आरुपी मंगलवार को पकड़ा गया है जबकि मामले का सत्वा आरुपी मृतिका का भतीजा गोपाल यादो अभी भी गिरफ से बाहर है वा कोरिया में रहकर अपना कारोबार कर रहा है स्पी साउथ अरुन कुमार सिंग ने बताए कि कोरिया में रहने वाले गोपाल यादो को अपनी चाची मृतिका पुस्पा के चरित्र पर शक्त था समाज में लोकलास से उसके परिवार की छवी धुमिल हो रही थी इससे आहत होकर उसने अपने दोस्तों से मिलकर हत्या कराई थी गोपाल यादो ने अपने दोस्त विश्वनात यादो से संपर्क किया जो गोपाल यादो का खेत में बटाई पर जोते बोते हैं और विश्वनात का भाई श्रीकांत यादो जो पूर्वं में प्रधान रहा है विश्वनात यादो अपनी भावी को चुनाव लड़ाने के लिए गोपाल से करीब 7 लाक रुपया प्रधानी के चुनाव के समय ही लिया था तो गूपाल यादो ने उसी समय विश्रुनात यादो से कहा था कि तुम लोगों को एक काम करना होगा समय आने पर हम बताएंगे तो विश्रुनात यादो ने यह बात अपने भाई श्रीकान से बताई जिस पर वह तयार हो गया तब गोपाल ने अपनी चाची पुस्वायादो की हत्या करने के लिए कहा तो वे तयार हो गए फिर गोपाल विश्वनात वश्रिकांत यादो से मिलकर घटना को अंजाम देने के लिए योजना बना कर अपने सियोगित तेजु उर्फ तेज नारायन पुत्र रामचंदर या वाकोविन्द यादो के साथ मिलकर योजना बद तरीके से अगहटना को अंजाम देने के लिए शज्रिकान तुआ उंऐश यादो द्वारण सत्रा नवंबर को मृतिका पुश्पा यादो के घर की रेकी किया गया फिर योजना की अनुसार दिनाक 22 नॉमबर को दिन में घटना को अंजाम दिया गया था गिरफतार करने वालों में प्रमुक रूप से प्रभारी निर्क्षक उमीश कुमार बाजपेई वरिस्ट उपनिर्कषक अश्वनी तिवारी उपनिर्कषक राजीश पांजे अपनिर्कषक जुगेश आनन्द कॉंस्टिबल सतीन दिभासकर कॉंस्टिबल निलिश कन्नौज मास कटा दो कोई तरह कोई तरह कोई इसके विर अप्तारी में 25 जार करी नाम बिताए कोई अप्तार के अब बाइस नमंबर को बढ़ाल गन ठाना छेत्र में सिद्वापार बाइपास के पास एक घटना हुई थी जिसमें एक महिला को घर में घुष करके गोली मारी गई थी घटना का अनावरन 15 दिसम्बर को हुआ और पता चला कि ये एक बड़ा मास्टर माइंड गेम था कोरिया में बैठ करके उसका भतीजा और यहां लोगों को घर की रेकी करा करके वीडियो कालिंग के माध्यम से और फिर उसने पूरा किराये के हत्यारे बुला करके ये हत्या कराई थी उस अनावरन के बाद पता चला कि इसमें जो तीन किराये के हत्यादार मुल्जिम थे हत्या करने वाले वो आल्रडी जेल में पहले से थे गटना के बाद वो तमंचे में बंद हो गए थे दूसरे जनपत से तो उन दोनों का अभी वारन भी इस केस में बनवाया गया प्रकास में कुल साथ नाम आये थे छटमा अभ्युक्त तेजु यादव आज गिरपतार हुआ है और सातमा जो उसका मास्टर माइंड है जिसने सारा सड्यंतर किया और इसके पीछे उसने पैसे भी खर्च किये है वो उसका भतीजा है जो अभी भी कोरिया में है पुलिस के राडार पे है और उसकी भी गिरपतारी का प्रयास हम वेदिक तरीके से कर रहे हैं अगर इस बीच में फिंदुस्तान आता है तो आगे हम वेदिक कार्जवाही करेंगे उसके थिलाब है आज इस अभ्युक्त को म नामजद जो लोग थे वो गलत नामजद्गी हुई थी हमारे पास वो सबके CCTV फूटेज इलेक्ट्रानिक सर्विलांस से साबित हो गया कि घटना किसी और नामजद्गी कुछ और हुई थी तो नामजद लोगों को भी नामजद्गी गलत की जा चुकी है